नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
31 अक्टूबर को दिखेगा ब्लू मून। इस वर्ष का अक्टूबर महीना शनिवार को ब्लू मून का गवाह बनेगा और इस दौरान एक महीना के भीतर दूसरी बार दुर्लभ पूर्ण चंद्र दिखेगा। आमतौर पर हर महीने में एक बार पूर्णिमा और एक बार अमावस्या होती है। हालांकि ऐसा दुर्लभ ही होता है कि एक ही महीने में दो बार पूर्णिमा होती है और ऐसे में दूसरे पूर्ण चंद्र को ब्लू मून कहा जाता है। बता दें कि मुंबई के नेहरू तारामंडल के निदेशक ने कहा है कि 1 अक्टूबर को पूर्णिमा थी और अब दूसरी पूर्णिमा 31 अक्टूबर को होगी। एक नवंबर से गैस की डिलीवरी ओटीपी के माध्यम से। एक नवंबर से गैस की डिलीवरी ओटीपी के माध्यम से होगी। बिना ओटीपी के आप सिलेंडर नहीं ले आ सकते। बता दें कि एक नवंबर 2020 से तेल कंपनियों द्वारा नए नियम से एलपीजी सिलेंडर की होम डिलीवरी की जाएगी। इस प्रोसेस का पालन नहीं करने पर होम डिलीवरी में परेशानी हो सकती है। रसोई गैस की चोरी रोकने और सही ग्राहकों की पहचान के लिए सरकारी तेल कंपनियां ने नई व्यवस्था लागू करने का फैसला किया है। एकल अभियान के आह्वान पर देश विदेश के 40 लाख परिवारों ने किया सुंदरकांड का पाठ। एकल अभियान श्री हरि सत्संग समिति के आह्वान पर विजयदशमी के दिन 25 अक्टूबर को 40 लाख परिवारों ने सुंदरकांड का पाठ किया। इतने परिवार के लोगों ने ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कराया था। इनमें भारत के साथ साथ विदेश में रहने वाले भारतीय परिवार के लोगों ने सुबह छह बजे से रात्रि दस बजे तक अपनी सुविधा के अनुसार घरों में पाठ किए। बिहार चुनाव के कारण कोडरमा हजारीबाग में शराब की दुकानें 28 तक बंद। बिहार विधानसभा चुनाव का असर बिहार से सटे कोडरमा में भी देखा जा रहा है। नवादा और गया में 28 अक्टूबर को होने वाले मतदान को लेकर कोडरमा जिला प्रशासन अलर्ट है। सोमवार की संध्या चार बजे से बुधवार की संध्या चार बजे तक ड्राई डे घोषित किया गया है। वहीं विजयादशमी को लेकर सुबह से ही शराब की दुकानें बंद है। झामुमो के पक्ष में मंत्री भोक्ता ने किया प्रचार। श्रम नियोजन एवं प्रशिक्षण मंत्री श्री सत्यानंद भोक्ता ने दुमका प्रखंड के दर्जनों से अधिक गांवों में डोर टू डोर जनसंपर्क अभियान चलाकर दुमका विधानसभा उपचुनाव में झामुमो से महागठबंधन प्रत्याशी बसंत सोरेन के पक्ष में वोट करने की जनता से अपील की। वहीं पूर्ववर्ती सरकार पर हमला करते हुए कहा कि सरकार ने दुमका में एक भी विकास का कार्य नहीं किया। दुमका डीडीसी कर रहे झामुमो उम्मीदवार के पक्ष में प्रचार। बीजेपी भाजपा चुनाव आयोग संपर्क विभाग के सह संयोजक और अधिवक्ता सुधीर श्रीवास्तव ने मुख्य निर्वाचन अधिकारी को ज्ञापन सौंपते हुए दुमका डीडीसी संजय कुमार सिंह के खिलाफ लिखित शिकायत की। श्रीवास्तव ने सोमवार को बताया कि आगामी तीन नवंबर को दुमका विधानसभा क्षेत्र में उपचुनाव होना है। इस संबंध में दुमका में पदस्थापित डॉक्टर संजय कुमार सिंह सरकारी पद पर रहते हुए दुमका से झामुमो उम्मीदवार बसंत सोरेन का प्रचार कर रहे हैं।
मुर्गा मांगने के विवाद में दामाद ने ससुर के बस में लगाई आग। राजधानी रांची के नामकुम थाना क्षेत्र के स्वर्ण रेखा नदी के पास राधा मंदिर के समीप मुर्गा मांगने के विवाद में दामाद ने ससुर के बस में आग लगा दी। बता दें कि इससे बस में सोए हुए एक स्थानीय व्यक्ति की जलकर मौत हो गई। एसएसपी सुरेंद्र कुमार झा के निर्देश पर डीएसपी नीरज कुमार के नेतृत्व में आरोपी को 12 घंटे के अंदर ही गिरफ्तार कर लिया गया। डीएसपी नीरज कुमार ने बताया कि पास के रहने वाले जावेद नामक युवक की पत्नी कैंसर से पीड़ित थी। गुमला में आदिवासी भाई बहन की हत्या। झारखंड के गुमला जिला में शनिवार की रात आदिवासी भाई बहन की हत्या कर दी गई है। हत्या से पहले लड़की के साथ दुष्कर्म की आशंका व्यक्त की जा रही है। रविवार की सुबह में भाई बहन का शव पड़ा देखकर ग्रामीण सहम गए हैं। बता दें कि इस हत्या के कारणों एवं हत्या का पता पुलिस पता लगा रही है, पूछताछ चल रही है। इस बारे में ग्रामीण कुछ भी बोलने से कतरा रहे हैं। सिमडेगा में नाबालिग लड़की से सामूहिक दुष्कर्म। झारखंड के सिमडेगा जिला के कुरडेग थाना क्षेत्र में नाबालिग से सामूहिक दुष्कर्म करने का मामला सामने आया है। पुलिस ने त्वरित कार्रवाई करते हुए घटना के दोनों आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। डीएसपी सहदेव साव से मिली जानकारी के अनुसार कुरडेगा थाना में 25 अक्टूबर को कांड संख्या 28-20 में नाबालिग के साथ सामूहिक दुष्कर्म का मामला दर्ज किया गया है। पलामू जिला के विश्रामपुर थाना क्षेत्र के सोरडीहा गांव में युवती की हत्या के मामले में विश्रामपुर थाना पुलिस ने दो आरोपी को गिरफ्तार किया है। रामगढ़ जिला में विजयादशमी के दिन बाजार से घर लौट रही महिला को युवक ने अपनी हवस का शिकार बनाया है। महिला ने मांडू थाना में प्राथमिकी दर्ज कराई है। पलामू जिला के पाटन थाना अंतर्गत सेमरी गांव में हुई हत्या के मामले में दो भाई समेत तीन आरोपियों को पुलिस ने गिरफ्तार किया है। झारखंड में 220 नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो बोकारो से 27, चतरा दो, धनबाद 18, पूर्वी सिंहभूम तीस, गोड्डा पंद्रह, गुमला दो, हजारीबाग छः, जामताड़ा आठ, खूंटी सात, लोहरदगा दो, रामगढ़ पाँच, रांची चौरासी, सरायकेला चार, सिमडेगा चार तथा पश्चिमी सिंहभूम से पाँच मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या निन्यानवे हज़ार नौ सौ छः है, जबकि तिरानवे हज़ार तीन सौ अड़सठ लोग स्वस्थ हुए और आठ सौ बहत्तर की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या उनासी लाख पैंतालीस हज़ार सात सौ सतहत्तर है, जबकि इकहत्तर लाख अंठानवे हज़ार छः सौ साठ लोग स्वस्थ हुए और एक लाख उन्नीस हज़ार पाँच सौ चौंतीस की मृत्यु हो गई। भारत में पैंतीस हज़ार नौ सौ बत्तीस नए संक्रमित मिले हैं, जबकि तिरसठ हज़ार पाँच सौ बहत्तर लोग स्वस्थ भी हुए हैं। बता दें कि इस समय झारखंड में कुल एक्टिव केस छप्पन सौ छियासठ है, जबकि भारत में एक्टिव केस छः लाख छब्बीस हज़ार दो सौ बीस बचे हैं।